हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में ये देखिए बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा मैं एक बॉर्डर लेकर आई हूँ। मल्टी कलर बॉर्डर की डिज़ाइन बहुत ही प्यारी और खूबसूरत सी डिज़ाइन है। आप किसी भी sweater में, जैकेट पे, कार्डिगन पे कहीं भी इसे बना सकते हैं। और इसी डिज़ाइन से cap भी बना हुआ है, वो भी मैं दिखाऊंगी कि ये cap कैसा दिखता है। तो उसके देखने से पहले आप आइए इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें एट एट के मल्टीपल फंदे चाहिए और प्लस वन कर दें तो ये डिज़ाइन हमारी सेट हो जाएगी। तो आप अपने हिसाब से फंदे लीजिए, बॉर्डर बनाइए और बॉर्डर बनाने के बाद दो सिलाइयाँ ये ब्लैक कलर से हैं और ब्लैक कलर से दो सिलाई बनाने के बाद हमारी ये डिज़ाइन की रो नंबर वन स्टार्ट होती है। तो इसमें सबसे पहले वन टू थ्री फोर फंदे हम ब्लैक से करेंगे और अब यहाँ पे हमारा वाइट आएगा। तो वन हम वाइट से करेंगे। अब फिर ब्लैक कलर से one two three four five six seven हमारे ब्लैक से। तो स्टार्टिंग में से फोर फंदे ब्लैक के रहेंगे, उसके बाद वन वाइट सेवन ब्लैक हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये वन हम वाइट से करेंगे और ये one two three four five six seven black. तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए हमें पूरी रो को बनाना है। ये देखिए, रो फोर तक मैंने सेम कलर बना लिया है। अब हम रो फाइव में इस वाइट फंदे के दोनों साइड वाले एक एक जो ब्लैक हैं इसे भी वाइट करेंगे। तो ये देखिए, हम मैं रो फाइव दिखाती हूँ आपको बनाकर। ये वन टू थ्री, स्टार्टिंग में सिर्फ थ्री फंदे हमारे ब्लैक के रहेंगे और अब हम वाइट कलर से वन टू थ्री फंदे वाइट के करेंगे और one two three four five फंदे ब्लैक के। अब हम थ्री फंदे वाइट फाइव ब्लैक पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये वन टू थ्री हमारे वाइट से, one two three four five हमारे ब्लैक से। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए हम पूरी रो को बनाएंगे। और ये देखिए, Three white, five black, three white, five black करते आएँगे तो लास्ट में थ्री फंदे वाइट के बाद सिर्फ थ्री फंदे ही ब्लैक करेंगे। और इसके बाद अब हम row number six seven eight तीन सिलाइयाँ और सेम कलर करेंगे। थ्री वाइट को वाइट से करेंगे और फाइव ब्लैक को ब्लैक। तो बना करके दिखाते हैं। ये देखिए, यहाँ पे मैंने row number six seven eight same colour बना लिया है। अब हमारी रो नंबर नाइन आ गई है और इसमें हम वन टू फंदे ब्लैक से करेंगे। अब हमारा वाइट कलर से one two three four five फंदे वाइट, वन टू थ्री हमारे ब्लैक से। और देखिए, स्टार्टिंग में सिर्फ टू फंदे ही हमारे ब्लैक के हैं, उसके बाद फाइव फंदे वाइट और थ्री ब्लैक हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। ये one two three four five हमारे वाइट से और थ्री फंदे ब्लैक, वन टू और एक थ्री। और ये देखिए, जब हम रो की लास्ट में आएंगे तो फाइव फंदे वाइट के बाद सिर्फ टू फंदे ही हमारे ब्लैक के रहेंगे। तो इस तरह से ये रो नाइन हमारी बन गई। अब इसके बाद रो नंबर टेन, इलेवन और ट्वेल्व तीन सिलाइयाँ फिर हम सेम कलर बनाएंगे। फाइव वाइट को वाइट और थ्री ब्लैक को ब्लैक कलर से करेंगे। ये देखिए, रो नंबर ट्वेल्व तक मैंने बना लिया। अब हम रो नंबर थर्टीन पे हैं और इसमें भी ज़रा ध्यान से देखिए, वन हम ब्लैक से करेंगे और अब हमारा वाइट वन टू थ्री फंदे वाइट के करेंगे और जो ये बीच वाला वाइट है यहाँ पे अब हमारा दूसरा कलर आ जाएगा। और यहाँ पे मैंने ये पर्पल ले लिया है, वन हम पर्पल से करेंगे और अब फिर हमारा वाइट कलर आएगा, वन टू थ्री फंदे वाइट के। अब वन ब्लैक से लेकर इस थ्री वाइट तक की डिज़ाइन हम रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करके दिखाते हैं। वन हमारा ब्लैक, वन टू थ्री फंदे वाइट, वन हम पर्पल से करेंगे। पर्पल या पिंक कोई सा भी आप कलर यहाँ लगा सकती हैं। और वन टू थ्री फंदे वाइट। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए हमें पूरी रो को बनाना है। और देखिए, जब इन्हीं फंदों को रिपीट करते आएंगे तो लास्ट में थ्री फंदे वाइट के बाद वन हमारा ब्लैक कलर से रहेगा। ये हमारी रो नंबर फोर्टीन है बैक साइड से। इसमें हमें जहाँ जहाँ ब्लैक फंदे हैं उन्हें ब्लैक से पर्पल को पर्पल और वाइट को वाइट सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाना है। ये देखिए, रो फोर्टीन मैंने सेम कलर बना लिया है और अब हम रो फिफ्टीन पे हैं। तो इसमें जहाँ जहाँ जो ब्लैक फंदे हैं उन्हें हमें ब्लैक से ही करना है। तो वन हम ब्लैक से करेंगे और अब हमारा वाइट आएगा। अब वन टू फंदे हम वाइट के करेंगे और बीच में अब थ्री फंदे हमारे पर्पल से हो जाएंगे। ये वन टू थ्री फंदे पर्पल, वन टू हमारे वाइट से। और फिर इस ब्लैक को हम ब्लैक से करेंगे और फिर इसी डिज़ाइन को हम रिपीट करेंगे। वन टू हमारे वाइट से और बीच में अब वन टू थ्री हमारे पर्पल, वन टू वाइट और फिर इस ब्लैक को वन हम ब्लैक से करेंगे। तो ये देखिए, इसी तरह से ये पूरी रो अब हमारी बनेगी। ये देखिए, इसी तरह से मैंने पूरी रो को कर लिया है। तो लास्ट में भी ब्लैक को मैंने ब्लैक से किया। तो बीच में हमारे थ्री फंदे पर्पल हैं, उसके दोनों साइड दो दो फंदे वाइट के हैं और यहाँ पे ब्लैक। तो इस तरह से ये रो नंबर फिफ्टीन बन गई। अब हम रो नंबर सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन तीन सिलाइयाँ हम सेम कलर बनाएंगे। ब्लैक को ब्लैक से करेंगे, पर्पल को पर्पल और वाइट को वाइट। तो हम बना करके फिर दिखाते हैं। ये देखिए, रो एटीन तक हमने सेम कलर बना लिया है, तो डिज़ाइन इस तरह से बन गई है। अब हम रो नंबर नाइनटीन पे हैं। तो जहाँ जहाँ हमारे ब्लैक फंदे हैं वहाँ अब हमारा रेड कलर आएगा। तो देखिए, सबसे पहले वन हम रेड से करेंगे और वन रेड के बाद ये हमारा वाइट कलर रहेगा। वन टू थ्री फंदे हम वाइट के करेंगे और इस बीच वाले पर्पल को वन हमारा पर्पल, अब वाइट कलर से वन टू थ्री हमारे वाइट से हो जाएंगे और इस ब्लैक को हम वन रेड करेंगे। तो ये देखिए, one red, three white, one purple, three white, फिर वन रेड। अब यहाँ थ्री वाइट से फिर हम स्टार्ट करेंगे। वन टू थ्री हमारे वाइट से, इस बीच वाले पर्पल को हम वन पर्पल करेंगे वन, टू, थ्री फंदे वाइट और इस ब्लैक को वन हम रेड से करेंगे। तो इसी तरह से इस पूरी रो को आप हम बनाएँगे। देखिए, ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी है, इसमें भी हमें सेम कलर कर दी, करना है। जहाँ पे जो कलर है, रेड को रेड, वाइट को वाइट, पर्पल को पर्पल, सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएँगे। और ये देखिए, रो नंबर ट्वेंटी वन में सबसे पहले रेड का आएगा वन, टू हम रेड से करेंगे और अब हमारा white, one, two, three, four, five फंदे वाइट। अब हमारा रेड कलर से वन, टू, थ्री हम रेड से करेंगे। तो स्टार्टिंग में सिर्फ टू फंदे हमारे रेड के रहेंगे, उसके बाद हम फाइव फंदे वाइट, थ्री फंदे रेड पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं, ये one, two, three, four, five हमारे वाइट से, वन, टू, थ्री फंदे red, one, two, three, four, five फंदे वाइट और थ्री फंदे रेड के। तो इस तरह से ये पूरी रो हमारी बनेगी। और देखिए, जब हम रो की लास्ट में आएंगे तो फाइव फंदे वाइट के बाद सिर्फ टू फंदे ही हमारे रेड कलर से रहेंगे। ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी टू है, इसमें हमें सेम कलर करना है। थ्री फंदे रेड को रेड से करना है और फाइव वाइट को वाइट कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाना है। ये देखिए, रो ट्वेंटी टू मैंने सेम कलर बना ली है, तो कितनी खूबसूरत डिज़ाइन हमारी दिख रही है। और अब हम रो नंबर ट्वेंटी थ्री पे हैं और इसमें अब हमारा ऑरेंज कलर भी आ जाएगा। तो ये देखिए, शुरू में वन हम ऑरेंज से करेंगे और वन ऑरेंज के बाद अब यहाँ पे हमारा रेड कलर आएगा। तो वन, टू फंदे रेड के रहेंगे। अब वाइट कलर से वन, टू, थ्री फंदे बीच में हमारे वाइट के हो गए। वन, टू फंदे रेड और इस बीच वाले रेड को हम वन ऑरेंज करेंगे। अब हम टू रेड से वन ऑरेंज तक की डिज़ाइन को रिपीट करेंगे। तो मैं कर के दिखाती हूँ। वन, टू फंदे रेड, अब इस वाइट को वाइट करेंगे। वन, टू, थ्री हमारे वाइट से, वन, टू फंदे रेड और वन हमारा ऑरेंज। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए अब हमें पूरी रो को बनाना है। ये देखिए, जब हम इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए आएँगे तो लास्ट में टू फंदे रेड के बाद वन हमारा ऑरेंज कलर से रहेगा। और ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी फोर है, इसमें हमें सेम कलर करना है। रेड फंदों को रेड से करना है, ऑरेंज को ऑरेंज और वाइट फंदों को वाइट कलर से। तो सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी फाइव, जिसमें शुरू में वन टू फंदे हमारे ऑरेंज के हैं, वन टू फंदे रेड और इस बीच वाले वाइट को हम वन वाइट करेंगे और वन वाइट के बाद वन टू फंदे हमारे रेड के हो जाएंगे। अब यहाँ बीच में थ्री फंदे ऑरेंज, ये वन टू थ्री हमारे ऑरेंज हो जाएंगे। और थ्री ऑरेंज के बाद फिर हम वन टू फंदे रेड से करेंगे। इस बीच वाले वाइट को हमें वन वाइट ही करना है और वन वाइट के बगल में फिर हमारा रेड आएगा, वन टू फंदे रेड, वन टू थ्री फंदे ऑरेंज के। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए अब हम पूरी रो को बनाएंगे। और ये देखिए, इस तरह से जब इन्हीं फंदों को रिपीट करते आएंगे तो लास्ट में टू फंदे रेड के बाद सिर्फ टू फंदे ही ऑरेंज से रहेंगे। ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी सिक्स, इसमें भी हमें सेम कलर करना है। जो फंदे जिस कलर के हैं हमें उसी कलर से बुनना है। और ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी सेवन है, जिसमें पहले हमारा ऑरेंज आएगा, वन टू थ्री फंदे ऑरेंज, अब हमारा रेड, वन टू थ्री फंदे हम रेड से करेंगे, ऑरेंज कलर से one two three four five हमारे ऑरेंज। तो स्टार्टिंग में सिर्फ थ्री फंदे ऑरेंज के हैं, उसके बाद हम थ्री फंदे रेड फाइव ऑरेंज पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। बना के दिखाते हैं। ये वन टू थ्री फंदे रेड और ऑरेंज कलर से one two three four फाइव, फिर थ्री फंदे हमारे रेड के हो जाएँगे। तो इस तरह से थ्री फंदे रेड और फाइव ऑरेंज करते हुए हम पूरी रो को बनाएँगे और जब हम रो की लास्ट में आएँगे तो यहाँ पे थ्री फंदे ऑरेंज के हो जाएँगे। ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी एट है, जिसमें हमें ऑरेंज को ऑरेंज और रेड को रेड सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाना है। ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी नाइन, जिसमें सबसे पहले वन हमारा वाइट से आएगा और अब ऑरेंज कलर से वन टू थ्री फंदे ऑरेंज और इस बीच वाले रेड को हम रेड से ही बनाएँगे। तो वन हमारा रेड हो जाएगा। वन टू थ्री फंदे ऑरेंज और इस बीच वाले ऑरेंज को वन हम वाइट से करेंगे। अब इन्हीं फंदों को देखिए फिर रिपीट करना है। वन टू थ्री हमारे ऑरेंज, इस बीच वाले रेड को वन हम रेड करेंगे, फिर ऑरेंज कलर से वन टू थ्री हमारे ऑरेंज और वन हमारा वाइट। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएँगे। ये देखिए, ये हमारी रो थर्टी है, इसमें भी हमें सेम कलर करना है। रेड फंदों को रेड से, वाइट को वाइट और ऑरेंज को ऑरेंज सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएँगे। और ये रो थर्टी वन, जिसमें वन टू हमारे वाइट से, अब हमारा यहाँ पे ऑरेंज आएगा। वन टू थ्री फोर फाइव हमारे ऑरेंज, अब वाइट कलर से वन टू थ्री हमारे वाइट से। तो स्टार्टिंग में दो फंदे हमारे हैं वाइट के। अब हम फाइव ऑरेंज थ्री वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये one two three four five हमारे ऑरेंज और थ्री फंदे वाइट। तो हम बना करके दिखाते हैं। और ये देखिए, five orange three white, five orange three white करते आएँगे तो लास्ट के टू फंदे ही हमारे वाइट से रहेंगे। ये हमारी रो नंबर थर्टी टू है, इसमें फाइव ऑरेंज को ऑरेंज, थ्री वाइट को वाइट सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाएँगे। ये देखिए रो नंबर थर्टी थ्री में ये वन टू थ्री फंदे हम वाइट से करेंगे। अब ऑरेंज कलर से वन टू थ्री फंदे ऑरेंज, अब वाइट कलर से वन टू थ्री, फोर, फाइव हमारे वाइट से। शुरू में हमारे थ्री फंदे वाइट के रहेंगे, उसके बाद हम थ्री फंदे ऑरेंज, फाइव फंदे वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। एक बार और रिपीट करते हैं कि वन, टू, थ्री हमारे orange, one, two, three, four, five फंदे वाइट और फिर हम थ्री ऑरेंज करेंगे। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को हमें बनाना है। और जब हम रो की लास्ट में आएंगे तो यहाँ पे सिर्फ थ्री फंदे ही हमारे वाइट से रहेंगे। देखिए रो नंबर थर्टी फोर में भी हमें सेम कलर करना है, फाइव वाइट को वाइट करना है और थ्री ऑरेंज को ऑरेंज कलर से। और ये हमारी रो थर्टी फाइव जिसमें वन, टू, थ्री, फोर फंदे वाइट और बीच वाले इस ऑरेंज को वन हम ऑरेंज से करेंगे और फिर हमारा वाइट कलर आ जाएगा। One, two, three, four, five, six और एक सेवन। तो स्टार्टिंग में फोर फंदे हमारे वाइट के रहेंगे, उसके बाद वन ऑरेंज सेवन वाइट हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। वन हम ऑरेंज से करेंगे और सेवन फंदे हमारे वाइट के। ये one, two, three, four, five, six, seven और फिर वन हमारा ऑरेंज आएगा। और ये देखिए वन और orange, seven white, one orange, seven white, one orange और रो की लास्ट में सिर्फ फोर फंदे ही वाइट के। और ये हमारी रो नंबर थर्टी सिक्स जो इस डिज़ाइन की आखिरी रो है, इसमें भी हम वाइट को वाइट, ऑरेंज को ऑरेंज सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। ये देखिए थर्टी सिक्स रो में कितनी खूबसूरत से हमारा ये बॉर्डर की डिज़ाइन बन गई। और इसके बाद ऊपर आप पूरा वाइट कलर से sweater बनाइए, बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन। और इसी डिज़ाइन से अगर आप cap बनाना चाहते हैं तो वो भी मैं दिखाती हूँ कि वो cap हमारे कैसे बनेगी। और cap की घटाई के लिए हमने हर बार एक ही तरह से ऊपर की घटाई की है, तो मैं video link दे दूँगी, आप वहाँ से cap की घटाई को भी देख सकते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन। तो आइए हम इस डिज़ाइन का ग्राफ देखते हैं और इस प्यारे से cap को भी देखते हैं।